नमस्ते दोस्तों स्वागते आप सभी का इस यूटूब चैनल में आज हम पढ़ेंगे कक्षा दस्वी विशे हिंदी पूरक पठन चार मन स्वाध्याए सुचना के अनुसार कृतिया कीजिये एक लिखिये निम्न लिखित हाईखू दोरा मिलने वाला संदेश और पहली लाइन है करते जाओ पाने कीमत सोचो जीवन सारा इससे मिलने वाला संदेश है हमें पूरे जिवन भर अपना कार्य अपना काम करते रहना चाहिए हमें कुछ प्राप्त होगा इसके बारे में नहीं सोचना चाहिए दूसरी लाइन है भीतरी कुंठा नैनों के दौर से आई बाहर और इसे मिलने वाला संदेश है जब हमारी आखों से आसू बैते है तो समझना चाहिए कि हमारे मन की कुंठा हमारी आखों के दौर से बाहर आ रही है दूसरा कृती पूर्ण कीजिए हाइकू में प्रयुक्त मैना और उसकी रुतु हाइकू में प्रयुक्त मैना है फागुन और उसकी रुतु है वसन्वित तीसरा उत्तर लिखिये उसमें पहला है मंजधार में डोले और उत्तर है जीवन नया दूसरा है छिपे हुए उत्तर है सितारे तीसरा धुल गए उत्तर विशाद चौथा अमर हुए उत्तर गीतों के स्वर चौथी कृती है निमनलिखित काव्य पंक्तियों का केंद्रिये वाव स्पष्ट कीजिए और पहला है चलती साथ पट्रिया रेल की फिर भी मौन इन काव्य पंक्तियों का केंद्रिय भाव है रेल की पट्रिया कई सालों से साथ साथ चल रही है पर वे हमेशा मौन रहती है वे कभी एक दूसरे से बाते नहीं करती दूसरी पंक्तिया है काटों के बीच खिल खिलाता फूल देता प्रेरना इन पंक्तियों का केंद्रिय भाव है गुलाब का फूल काटों के बीच रहकर भी खिल खिलाता है मुसकुराता है वही हमें प्रेरना देता है हमारे जीवन में कितने ही काटे क्यों न हो परेशनिया क्यों न हो हमें हमेशा मुसकुराते रहना चाहिए अब हम बढ़ेंगे उपयुजित लेखन की और वक्तरत्व प्रतियुता में प्रतम स्थान पाने की उपलक्ष में आपके मित्र या सहेली ने आपको बधाई पत्र बेजा है उसे धन्यवाद देते हुए निम्न प्रारुप में पत्र लिखिये और प्रारुप हमें दिया गया है दिनांक, संबोधन, अभिवादन, प्रारंब, विशय विवेचन, तुमारा तुमारी, नाम, पता, इमेल आईडी इस प्रारुप में हमें यह पत्र लिखना है वक्तरुत्व प्रतियुगता में प्रथम स्थान पाने के लिए तुमारा बधाई पत्र मिला पत्र देखकर मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहा तुमारे जैसे मित्रों की वज़े से ही आज मैं इस उचाई पर पहुचा हूँ जैसे मैंने वक्तरुत्व के लिए प्रारंब किया मैंने तुम जैसे दोस्तों को याद किया और फिर क्या मेरे वक्तरुत्व ने मंज़ पर माहोल बना दिया इस हेतु मैं आप सभी का आबारी हूँ धन्यवाद तुमारा किशन चवान नाम किशन चवान पता उसके बाद है सुचना के अनुसार कृतिया कीजिए पहला है उचित जोडिया मिलाईए असंच में है मचली, गीतों के स्वर, रेल की पट्रिया, आकाश और आसंच में मौन, सुना, पैसी, अमर पिड़ा और उचित जोडिया है मचली, पैसी, गीतों के स्वर, अमर, रेल की पट्रिया, मौन, आकाश, सुना दूसरी कृती परिणाम लिखिये, पहला सितारों का चिपना, मतलब सुना आकाश, दूसरा तुमारे गीतों को स्वर देना, इसका अर्था परिणाम है, गीतों का अमर होना तीसरी कृती सरल अर्थ लिखिये, मन की पीड़ा च्छाई बन बादल बरसी आखे, इस पंक्ती का सरल अर्थ है, जब मन की पीड़ा मन का दुख दर्द बहुत गैरा होता है, ज्यादा होता है, तब वह बादल बनकर अश्रुओं के रूप में बरसता है यहाँ हमने इस पुरग पटन का स्वाध्याय पूरा किया, ऐसे ही हिंदी विशे और भी विशेयों की वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करे, हमारे सबी वीडियो आप तक जल्द से जल्द पूंफ्टने के लिए बेल आइकॉन बटन को क्लिक करे, अगर कोई सुजावे प्रतिक्रिया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करे, इस वीडियो को अन्त तक देखने के लिए धन्यवाद, थेंक्यू, थेंक्स अलोट